Hello everyone, welcome to our channel. कैसे हैं आप सब? तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Summer Special recipe pista icecream, जो बहुत ही ज़्यादा इजी भी है और बहुत टेस्टी लगती है। सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स के साथ हम ये रेसिपी बनाएंगे और बहुत ही झटपट बन जाने वाली रेसिपी है, बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। सो वीडियो को एंड तक देखिए, होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है and subscribe to my channel और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। सो देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start the video. यहाँ ले लिया है मैंने 1 cup non dairy whipping cream. इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। क्रीम एकदम ठंडा होना चाहिए। तो इस तरीके से हमें इसे स्मूथ कर लेना है, हमें स्टिफ पीक्स नहीं लाने हैं इस क्रीम में। icecream की बहुत सारी रेसिपीज़ ऑलरेडी मेरे चैनल पर हैं, आप वो भी विज़िट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं क्रीम का जो टेक्सचर है वो काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे 4 से 5 ड्रॉप पिस्ता एसेंस, क्योंकि हम पिस्ता icecream बना रहे हैं। और अब इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच कंडेंस्ड मिल्क, जो कि homemade है और इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ मैं, आप देख सकते हैं। कंडेंस्ड मिल्क को क्रीम के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये क्रीम परफेक्ट मीठा हो जाएगा जो icecream में हमें चाहिए। तो आप देख सकते हैं जो क्रीम है वो काफ़ी अच्छे से स्मूथ हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 से 3 ड्रॉप ग्रीन कलर। बहुत ज़्यादा कलर ऐड नहीं करना है क्योंकि हमें जो पिस्ता का कलर होता है वो कलर इस icecream में लाना है। तो थोड़ा सा कलर ऐड करिए जिससे पिस्ता का जो कलर होता है वो हमें मिल जाएगा। और अगर आपको कम लगे तो आप 1-2 ड्रॉप और ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ मुझे कम लग रहा था तो मैंने इसमें 2 ड्रॉप और ऐड किया है। तो अभी ये परफेक्ट पिस्ता का कलर आ जाएगा इसमें।
तो यहाँ मैंने कुछ ग्रेप्स कट करके रखे हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है बट इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है icecream में। आप इसके जगह पे ड्राई फ्रूट्स को कट करके भी डाल सकते हैं। तो क्रीम हमारी रेडी हो गई है और मैंने यहाँ पे ले लिया है ये केक का मोल्ड। सबसे पहले हम क्लिंग रैप से इस तरीके से इसे कवर करेंगे। आप इसे आपके अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं icecream को। इस तरीके से आप 2 से 3 लेयर की icecream भी बना सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स यूज़ करके। तो पूरी क्रीम को इसमें हमने शिफ्ट कर लिया है और इस तरीके से स्मूथ कर देंगे। और इसके ऊपर भी आप ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और इस तरीके से हमें इसे अच्छे से रैप करना है जिसे बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल्स ना बने। तो आप देख सकते हैं इसे हम चारों तरफ से क्लिंग रैप से कवर कर देंगे और ऊपर से स्मूथ कर देंगे। और ऊपर से हम इसे फॉइल से भी इस तरीके से रैप कर देंगे और इसे रखेंगे फ्रीज़र में। तो 7 से 8 घंटे के बाद ये अच्छे से सेट हो गई है, हम चेक कर लेते हैं एक बार। और इस तरीके से इसे क्लिंग रैप से निकाल लेंगे। फ्लेवर्स आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स, फ्रूट्स आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। और इसे हम इस तरीके से इसे बाहर निकालेंगे। तो यहाँ मैंने ये icecream को निकाल लिया है और हम इसे इस तरीके से कट करके सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी icecream लग रही है। आप आपके फेवरेट फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, जब वो आप, अ, icecream खाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। सो, ये थी पिस्ता icecream की Recipe. ज़रूर ट्राई करिए और Recipe अच्छी लगी हो तो like, comment, share and subscribe to my channel. Thank you so much.